आप देख रहे हैं Young Bites, मैं हूँ आपके साथ पुझ अठाकर और आज के हमारे Health Awareness के प्रोग्राम में मैं बात करने जा रही हूँ जितने भी लोग obesity के शिकार हैं, उनमें ज्यादे तर back pain की समस्या रहती है और किस तरह से हम उस back pain की समस्या को ठीक कर सकते हैं, इसी सब चर्चक लेंबार से जुड़े हैं, fitness expert मालवी गुप्ता मालवी आपका स्वागति यंगबाइच में मालवी जिस तरह से हम हर बार कुछ ना कुछ ने इशू पर बात करते हैं, ये भी एक burning इशू है, जितने भी योबीज हैं, उनमें back pain की समस्या रहती है क्या आज आप हमें योग असना बताने जाएंगे, यार उसे पहले हम बात करेंगे, कि ये समस्या क्यों रहती है ओबीसिटी जैसे की बहुत लोगों में देखी जा रही है, और ओबीसिटी का मतलब ही मोटापा है अगर मोटापा होगा, तो आपको चलने उटने बैटने में भी दिकत हो सकती है और उस दिकत में क्या होता है, कई लोग चलना छोड़ देते हैं, कि उनको back pain बहुत जादा शुरू हो जाती है और उनके लिए चलना difficult हो जाता है, because वो उस दर्द को, उस पीड़ा को बरदाश्ट नहीं कर सकते तो यह बहुत ज़रूरी है, अगर आप यह ओबीसिटी की patient है, या अगर आपको बहुत जादा लगता है कि fat आप में बहुत जादा है, fat percentage कम करने के लिए, आपको सबसे पहले यह चीज़ ध्यान रखनी है, खाने पीने के साथ, कि आपकी कमर में दर्द तो नहीं है और अगर आपको लगता है, आपके बाक में पेन है आपको, और उस बाक पेन से, जो भी आप exercise, workout, routine करते हैं, उसके साथ योगा की कुछ आसनास, मैं ऐसे बताऊंगी, जिसको after workout, या फिर after walk, morning और evening walk के बाद, आप जरूर करिए, और धीरे धीरे, जो आपका बाक का fat है, वो भी कम होने लगे, जितने भी लोग ओबीज है, मुझे लगता कही ना कहीं, हैवी वरकाउट तो वो कर नहीं सकते, कुछ ऐसे योग आसना, आच अपा में बताईए, जो वो बैठे बिठाई कर सकते, उनकी बैक ठीक हो सकती है, जी हां, मैं एसे कुछ आसनास बताती हूँ, और ऐसा नहीं है कि Europa कर सकते हैं, बट यह बहुत जरूरी है कि आपके अंधर 《Flexibility जरूर हो। अगर फ्लेक्जिबिल्टी हो तो आपको वो मुटापा का ज़ाधा दिकत नहीं देगा, क्योंकि क्या होता है, जब इनसान मुटा होता है तो उसकी बोडु में इतनी फ्लेक् तो आपकी दोनों चीजे मेंटेंड रहेगी, आप हैवी वेट भी उठा सकते हैं, आप वॉक भी कर सकते हैं, और साती सात अगर आप योगा करते हैं, तो आप इजली कोई भी हैवी काम कर सकते हैं, तो माल भी आज हमें कुछ योगासना बताए कि जो बैक एक के लिए काफे सबसे पहले हम वजरासना पर आजाएंगे, और वजरासना पर आने के साथ ही हमें इस चीज का खास प्यान रखना है कि हमारी कमर एकदम सीधी रहे, हमारी चेस जो है वो बहार की तरफ रहे, और इस तरह से हम अपने घुटनों पर खड़े हो जाएंगे, इस तरह से, अब ह हम अपना सबसे पहले राइट हैंड जो है वो पीछे की तरफ लेंगे, इन्हेल करते हुए, लेफ्ट हैंड से सपोर्ट लेंगे कमर पे, और राइट हैंड जो है वो पीछे लेके जाएंगे, और कमर को साथ ही बेंड कर देंगे, अब हम अपना राइट हैंड जो है वो कमर पे रखेंगे, इस तरह से, और लेफ्ट हैंड को पीछे लेके जाएंगे, और साथ ही साथ हमारी कमर जो है उसको बेंड करेंगे, इन्हेल करते हुए, पीछे ले जाएंगे, अब हमें इसको दो, अगर हमने टू ब्रेट बोला है तो आपको अपने कमफर्ट के हिसाब से उतनी देर तक होल्ड करके रखना है, और अगर आप एक मिनट कर सकते हैं, एक मिनट करिए, आप दस सेकिंड कर सकते हैं, आप दस सेकिंड करिए, और जैसे जैसे आप रेगुल उनको छूने के कोशिश करेंगे और अगर आप beginner हैं तो आप अपनी कमर पे हाथ रखके भी पीछे जुख सकते हैं इन्हेल करते हुए अपने हाथों को पीछे ले जाए इन्हेल वापिस और अपनी पुजिशन पे वापिस बैठ जाएंगे नेक्स्ट आसना के लिए हम अपने योगा मैट पे लेट जाएंगे और अपनी हाथों को अपने गाल पे रखेंगे इस तरह से और जिस तरह से बच्चे इस तरह से शैतानिया करते हैं उसी तरह से हम अपने लेग्स की movement करेंगे इन्हेल करते हुए इसे छोटे बड़े बुड़े सब कर सकते हैं easily कहीं भी बैठे हुए अब दूनों पैरों को उपर करेंगे इसको भी 40-45 बार करेंगे बट अगर आपको लगता है आप इतना नहीं कर पा रहे तो हम 20-20 के sets बना के भी कर सकते हैं अब next कहम करेंगे cobra pose बट जिसके लिए हमें क्या करना है इस बार हमें अपने ये दोनों हाथों को इस तरह से इंटर लॉक करते हुए अपनी चिन इसके उपर रखेंगे और फिर उपर लेते जाएंगे इन्हेल करते हुए आपका अपर टोसो पीछे की तरफ हमारी कमर पे बहुत ज़्यादा प्रभाव पढ़ रहा है और उसका अनुभव आपको करना है होल करिए 4-8-10 ब्रेट्स अब हम अपने योगा मैट पे सीधा ले जाएंगे और साथ ही अपनी टांगों को इस तरह से मोड देंगे और अपने हाथों को अप सीधा अपने शोल्डर के बराबर रखेंगे इस तरह से खोल के और जिस तरफ हम मोडेंगे हमारा जो अपर टोर्सो है वो बिल्कुल ओपजिट तरफ मोडेंगे इस तरह से इन्हेल करते हुए सबसे पहले हम राइट तरफ मोड़ेंगे और अपना अपर टोर्सो जो है वो लेफ्ट तरफ रखेंगे इस तरह से so that यह हमारी कमर से ट्विस्टिंग रहे हमारी बाग जो है वो स्ट्रेच हो इस तरह से होल्ड करेंगे 5-10 ब्रेट्स and then दूसरी तरफ अब हम लेफ्ट तरफ मोड़ रहे हैं तो हमारा जो फेस है वो राइट तरफ रहेगा इस तरह से and then वापिस तो मालवी जिस तरह से आपने हमें यह कुछ योग आसना बताए हैं जो कि बैक एक के लिए काफे सादा बैनिफिशल है जितने भी ओबिसिटी के लोग हैं मुझे बताईए कि यह ओबीस की प्रॉब्लम जो है उसे भी ठीक कर सकती है जो इस तरह से आपने योग आसना बताया है कि काफे ज़्यादा फाइदे मन्त है क्या-क्या फाइदे इस योग आसना से और भी हो सकते हैं को चुटकारा मिलेगा तुमाल भी सब में हमें थाने पीने में क्या कुछ चीजों का ध्यान रखना चाहिए कि हमें बैक एक पीना हो और हमारी ओबिसीटी की समस्या भी ठीक हो हमें अपनी प्रोटीन इंटेक है वो जाधा रखना है इसमें दूद से बनी चीजे जैसे दह दूद हो गया पनीर हो गया इन चीजों को एवोइट करना है अगर आपको लगता है आप अबीस है या फिर आप पतले होना चाहते हैं तो आपको दूद से बनी चीजों को एवोइट करना है और तीसरा कि हमें लुक्वर्म वाटर मतलब नॉर्मल जो पानी होता है वो हलका इस प्रोग्राम में क्या एक मेसेज आप सभी के लिए देना चाहेंगे कि exercise जरूर करिये walk जरूर करिये और healthy खाना खाईए green leafy vegetables कहा जाता है खाने के लिए और ये जरूरी नहीं है कि आप roti चावल जरूर खाईए लेकिन आप जितना green leafy vegetables fruits लेते हैं natural चीजे लेते हैं उनको प्योग करते हैं तो आपको कही ना कही fit होना शुरू हो जाएंगे और आपको किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होएगी तो उमीद करती हूँ आज की प्रोग्राम की हमारी कोशिश आपके लिए काफी helpful रहेगी अगले हफते फिर नए इशू पर बात करेंगे तब तक के लिए आप देखते रहें यंगवाइट्स वीडियो जोनलिस्ट रभी शीक भडू के साथ मैं पूझा ठाकूर यंगवाइट्स चमो